नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KD CLASSES में। इस वीडियो में ctet का पेपर सॉल्व करेंगे 21 january 2022 का, और इसमें लैंग्वेज वन में हिंदी को सॉल्व करेंगे। इसमें, इस पेपर में ये गद्यांश आया था और इसमें गद्यांश से जो रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो क्वेश्चन कहीं और से दिए थे और गद्यांश कोई दूसरा था। तो इसमें नौ क्वेश्चन थे, इसमें इसके मार्क्स सभी को मिल जाएंगे आपको। तो इसमें अब दसवां क्वेश्चन है, उसमें पद्यांश दिया है, तो पद्यांश को देख लेते हैं। पद्यांश ये है, क्या परिचय दूं मैं अपना। इससे रिलेटेड क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, द्रोणाचार्य शब्द का संधि विच्छेद क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, Drona plus Acharya. Next question, इसका ऑप्शन नंबर तीन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यहाँ पांचाली से क्या आशय है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पांचाल देश की राजकुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, निसृत शब्द है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, तत्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, पिता को चाहिए था एक योद्धा, यहाँ किस योद्धा की बात हो रही है? इसका राइट आंसर है option number four, Dhrishtadyumna. Next question, Kuru सभा में उपस्थित द्रौपदी के पतियों को क्या कहा जाता था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, Pandav. Next question, question number पंद्रह, यज्ञ की अग्नि से कौन उत्पन्न हुआ? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, द्रौपदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रभावी रूप से व्याकरण पढ़ाने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही, कौन सा एक सही नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, नियमों को रटकर तथा अभ्यास करके व्याकरण सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, द्विभाषी बच्चे या दो भाषा जानने वाले बच्चे किसी से बात करते समय प्राय एक भाषा के शब्दों का प्रयोग करते हैं, कहलाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, बहुभाषिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, शिक्षा में भाषा अधिगम की प्रक्रिया को बढ़ावा देने के लिए तकनीकी का प्रयोग करना डैश कहलाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, संप्रेषण प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा की पुस्तक में चित्रों के बारे में सबसे महत्वपूर्ण है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, चित्र शिक्षार्थी द्वारा अपने आसपास क्या देखा, सुना और महसूस किया को मिलाने में सहायता करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, प्राथमिक स्तर पर किसी गतिविधि या किसी खेल के लिए अनुदेशन दिया जाना चाहिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, बच्चों की घर की भाषा या मातृभाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सभी बच्चे उन गतिविधियों द्वारा अभिप्रेरित होते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, जो बच्चों के लिए अर्थपूर्ण होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, कहानियाँ बच्चों को भाषा अधिगम का आनंद लेने तथा उनमें डैश विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, भाषा के रूपों का, भाषा के रूपों को। नेक्स्ट निम्नलिखित कथन के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, भाषा शब्द एवं वाक्य संरचना रटते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, विद्यार्थियों के अधिगम के आकलन के लिए उपयोग की जाने वाली स्कोरिंग मार्गदर्शिका को कहते हैं डैश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, rubrics. Next question, question number पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक कौशल बच्चों को उनका हस्तलेखन विकसित करने में सहायता करेगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, धागे में मनके पिरोना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस पर साक्षरता अर्जित करने में कुशलता होनी चाहिए? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अर्थापन करना एवं भाषा की समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्याकरण अनुवाद विधि अधिक बल देती है डैश। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, शुद्धता पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, बच्चे अपने लिखने की शुरुआती यात्रा आड़ी तिरछी रेखाएं बनाकर करते हैं, ये चिन्ह कहलाते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कीरम कांटे scribbling. Next question, question number उनतीस, शिक्षक बच्चों का आकलन करता है करती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, यह पता लगाने के लिए कि बच्चों को सीखने में कहाँ कमी आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, बच्चों में भाषा जैविक रूप से उपस्थित होती है तथा वह भाषा बच्चों में ठीक उसी तरह से विकसित होती है जैसे कि अन्य जैविक कार्य। यह कथन किसने कहा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, नोम चॉम्स्की। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।